रूस और यूक्रेन के बीच ढाई साल से जारी जंग के बीच अब यूक्रेन ने रूस में घुसकर हमले तेज कर दिए हैं। यूक्रेनी सेना रूस की सीमा के 10 किलोमीटर अंदर तक पहुँच गई है। रूसी प्रांत कुर्स्क के गवर्नर एक्सीलेंस स्मीरनोव ने बताया कि हमलों को देखते हुए छिहत्तर हजार लोग घर छोड़कर जा चुके हैं। यूक्रेन के 1000 से ज़्यादा सैनिक, 20 बख्तरबंद गाड़ियाँ और 11 टैंक रूस में मौजूद हैं और उन्होंने कई गांवों पर कब्जा कर लिया है। उनका अगला टारगेट सुद्जा शहर बताया जा रहा है। रूस यूक्रेन जंग की शुरुआत के बाद से यूक्रेन की तरफ यह अब तक का सबसे बड़ा पलटवार है। सोशल मीडिया पर वायरल हुए एक वीडियो में रूस के ओक्टाब्रास्को शहर में 15 सैन्य वाहनों का काफिला क्षतिग्रस्त नजर आ रहा है। यह शहर रूसी सीमा से करीब 38 किलोमीटर दूर है। हमलों को देखते हुए रूस ने कुर्स्क में कई टैंक और रॉकेट लॉन्चर भेजे हैं। वहीं यूक्रेन के राष्ट्रपति ने रविवार को पहली बार रूस पर हमले की बात कबूली है। जेलेंस्की ने कहा कि हमारी सेना जंग को रूस की जमीन पर लेकर जा रही है। उन्होंने साबित कर दिया है कि वे इंसाफ बहाल करते हुए हमलावरों पर जरूरी दबाव डालने में सक्षम है। यूक्रेनी राष्ट्रपति ने सैनिकों का शुक्रिया अदा भी किया।